रूस के घातकवार से पस्थ हो रहा युक्रेन रूसी सेना के तीखे तेवरों के चलते लगातार अपने कबजे वाले इलाकों से पीछे हटता जा रहा है युक्रेनी राशपती जिलिंस्की की बेबसी भी अब जग जाहिर है हार की हताशा अब उनके बयानों में भी साफ देखने को मिल रही है अब तक पश्चिमी देशों के हत्यारों के दम पर रूस के नाक में दम करने वाला युक्रेन अब जंगी मैदान में काफी कमजोर होता जा रहा है रूस का खिलाफ युध में लगातार पिछडते युक्रेन को फ्रांस ने सहारा देने की पहल की है युक्रेनी सरजमी पर फ्रांसी सी सैनिकों के कदम रखने और रूस के बॉर्डर पर नेटो देशों की चल रही सबसे बड़ी ड्रिल के बाद अब रूसी राश्रपती व्लादेमिर पुतिन के एक फैसले ने पश्चमी मुलकों की बेचैनी बढ़ा दी है युक्रेन के साथ जंग के बीच पुतिन ने परमानू हत्यारों को लेकर बड़ा फैसला लिया है रूस ने अपने परमानू हत्यारों के अभ्यास का एलान कर अमेरिका समेथ तमाम पश्चमी देशों को हैरान और परेशान कर दिया है रूसी रक्षा मंत्राले ने कहा है कि रूस का पर्मानू हतियार अभ्यास कुछ पस्चमी अधिकारियों के भड़काउ और जोशीले बयानों और धमकियों के जवाब में है हाला कि मंत्राले ने अपने बयान में उन विदेशी अधिकारियों का नाम नहीं बताया जिन्होंने रूस को धमकी दी है एहम बात ये भी है कि ये पहली बार है जब रूस ने खुले तोर से परमानू हत्यारों से जुड़े अभ्यास का ऐलान किया है हाला कि उसके रणनीतिक परमानू बल नियमित रूप से अभ्यास करते रहते हैं बता दें कि बड़े पैमाने पर हत्यारों की तुलना में सामरिक परमानू हत्यार बेहद विनाशकारी साबित होते रहे हैं ये पूरे शहर को तबाह करने के इरादे से इंटर कॉंटिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइलों से लेस होते हैं। रूसी रक्षा मंतराले की माने तो दक्षणी सैनने जिले में मिसाइल कॉलम और रूसी नौसेना भी इस ड्रिल में हिस्सा लेगी। माना जा रहा है कि रूस की ये घोशना युक्रेन के पश्चमी सहयोगियों के लिए एक चेताव नी साबित हो सकती है धरासल पिछले कुछ समय से पश्चमी देशों की ओर से रूस के खिलाफ बयान सामने आ रहे थे इसमें फ्रांसीसी राश्रपती मैकरों भी शामिल है जो काफी समय से नेटो देशों पर युक्रेन में अपनी सेना भेजने का दबा वना रहे हैं वहीं ब्रिटेन के विदेश सचिव डेविड कैमरन ने हाल ही में कहा था कि जल्द युक्रेनी सेनाए रूस के अंदर टार्गेट पर सटीख हमला करने के लिए ब्रिटेन की लंबी दूरी के हत्यारों का इस्तमाल करने में सक्षम होंगी ऐसे में दावा किया जा रहा है कि रूस को लेकर पश्चमी देशों के उगले जहर का ही नतीजा है कि पुतिन ने अपने परमानू हत्यारों की रिहर्सल करने का मूड बनाया है बताते चले कि रूस के पास दुनिया के सबसे ज्यादा परमानू हत्यारों का जखीरा है इस मामले में अमेरिका दूसरे पाइदान पर काबिज है रूस का कहना है कि अमेरिका और उसके यूरोपिय सहयोगी देश साल 2022 से रूसी सेनाओं के खिलाफ यूक्रेन को अर्बो डॉलर के हत्यारों के साथ समर्थन दे कर दुनिया को परमानू शक्तियों के बीच तकराओं के कगार पर धकेल रहे हैं युद्ध शुरू होने के बाद से ही रूसी राश्पति पुतिन ने बार बार परमानू खत्रों की चेतावनी दी हैं बावजूद इसके अमेरिका समेत यूरोपिय देश यूक्रेन को हर संभव मदद को उतारू है युद्ध शुरू है